चिन्मय बनेगा सभी का सहारा, सभी की हालत देखकर चिन्मय का फूटेगा रजत पर गुस्सा, दिलवाएगा सभी को इंसाफ। ghumhaikisikepyaarmain की आने वाली कहानी में होने वाला है ये बड़ा धमाका। जी हाँ दोस्तों, जिगर ने हर हद पार कर दी होती है बेचारी सभी के साथ, लेकिन उल्टा सभी पर इल्जाम लगता है। लेकिन सभी जो है वो जिगर के साथ छेड़खानी कर रही है और उसे फ्लर्टी मैसेज कर रही है, जिसके बाद रजत भी शौक हो जाता है मैसेजेस देखकर। लेकिन रजत को पता होता है कि उसकी सभी ऐसा नहीं कर सकती है। भले ही सभी पर कितने भी सवाल खड़े करे गए हों, उसके कैरेक्टर पर सवाल किए गए हों, लेकिन रजत का विश्वास है सभी पर। लेकिन फिर भी सभी को वो उस समय घर से निकाल देगा, जिसके बाद जो है यहाँ पर तापसी भी सभी के खिलाफ हो जाएगी और उल्टा सभी पर इल्जाम लगा देगी। जहां सभी अकेली पड़ चुकी है, तो वही कहानी में आने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्विस्ट, क्योंकि शो में होने वाली है फिर से चिन्मय की वापसी। जी हाँ, चिन्मय ईशान का भाई, जिसने सभी को अपनी बहन माना था और हर एक मुश्किल घड़ी में सभी के साथ वो खड़ा रहा था, फिर चाहे कोई भी सभी के साथ हो या ना हो, चिन्मय ने सभी का साथ कभी नहीं छोड़ा, क्योंकि सभी ने चिन्मय का साथ दिया उस वक्त जब उसके साथ कोई नहीं खड़ा था। आने वाली कहानी में जहां सभी टूट चुकी होगी क्योंकि कोई भी उस पर विश्वास नहीं कर रहा होगा, तो वहीं पर अब चिन्मय जो है वो सभी को यकीन दिलाने वाला है कि वो जिगर को एक्सपोज करके रहेगा और रजत को समझाएगा कि वो अपनी पत्नी पर विश्वास करे और उसके लिए स्टैंड ले। जहां जिगर जल्द ही एक्सपोज होने वाला है और पुलिस उसे अरेस्ट कर कर लेकर जाने वाली है। दरअसल जिगर के खिलाफ अब खुद तापसी बयान देने वाली और बताने वाली कि हाँ, कनाडा में जिगर ही उसे मॉलेस्ट कर रहा था और सभी के साथ भी जिगर ने ही छेड़खानी करी है। जहां फाइनली अब सभी को इंसाफ मिलने वाला है क्योंकि जिगर अरेस्ट होकर सीधा थाने जाने वाला है। तो वहीं दूसरी तरफ अब चिन्मय के आने से सभी को बहुत बड़ा सपोर्ट मिलने वाला है, उसका भाई जो लौट कर आ चुका है। दोस्तों, कहानी में देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है कि आखिरकार चिन्मय के आने से सभी अब कौन सा बड़ा कदम उठाती है। क्या वो अब रजत के साथ रहने का फैसला करेगी इतना सब कुछ होने के बाद, या फिर देगी रजत को एक नया मौका। दोस्तों, हमें कमेंट के शेयर करें, क्या आप भी चाहते हैं कि चिन्मय आए ताकि सभी को सपोर्ट मिले। हमें ढेर सारे कमेंट्स भी शेयर करें। ऐसे ही टीवी के लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।